हालेलुया उपस्थिती की और उसके वच्षन की हमेशा कभी भी कदर करना इजद करना हालेलुया फिर से कह रहा हूं हमेशा यहां नहीं कहीं पे भी अगर आप प्रात्ना में रहते हैं सो हमेशा प्रभू की उसकी उपस्थिती की और उसके वच्छन की हमेशा इज्जत करना कदर करना हालेलुया क्योंकि जो वेक्ति प्रभू की उसकी उपस्थिती की उसके वच्छन की इज्जत नहीं करता वो आदमी कभी भी जिंदगी में कुछ काम का नहीं रहेगा दीवाने तो बहुत थे एश्यू मसी के नाम के, पर कुछ ही लोग निकले उसके अपने काम के हालेलुया, जो भीड या जो लोग एश्यू मसी के पीछे पीछे घुमते थे रोच, उसमें कुछ ऐसे लोग थे, सिर्फ उनको खाना चाहिए था क्योंकि एश्यू मसी मच्छी रोटी खिलाने में बहुत फेमस हो गए थे, हालेलुया, जो कई लोग हैं जो एश्यू मसी के पीछे चलते हैं या उनके प्रातना में यहां वाँ जाते हैं, उनकी एक वज़े होती है कि वहां कुछ खाने को मिलेगा, दूसरे लोग क्यों चमतकार के लिए जाते हैं कि चंगाई मिलेगी, चमतकार कुछ होगा, उसके लिए जाते हैं, कुछ लोग हैं आसिरवाद लेने के लिए आते हैं, हालेलुया, और कुछ लोग कुछ नहीं, बस खाली तमासा देखने के लिए आते हैं, वहां पे कौन क्या-क्या होगा, कौन क्या-क्या पहना होगा, कौन कैसा नाचेगा, कौन कैसा ठुमका लगाएगा, तो तमासा देखने के लिए, और कुछ लोग होते हैं, जो सच में आते हैं, परमेश्वर की आराधना करने के लिए, उसकी महिमा करने के लिए, उसके वचनों को सुनने, सिखने, और उस पर चलने के लिए आते हैं हालेलुया यह जो मैं कह रहा हूं यह मैं नहीं कह रहा हूं बाइबल कहती है मर्कुस की पुस्तक सात्वा ध्यायका चटी आयत में लिखा है मर्कुस की पुस्तक सात्वा ध्यायका चटी आयत में यह लोग ओठों से तो मेरा आदर करते हैं पर इनका मन मुझ से दूर रहता है ये वेर्थ में मेरी उपासना करते हैं क्योंकि मनुष्यों की आज्ञाओं को धरम्देश करके शिखाते हैं हालेलुई अवलिका है जब तुम परमेश्वर की आज्ञा को टाल कर मनुष्यों की रीतियों को मांते हो इस दुनिया में ऐसे भी लोग हैं जो परमपराओं को पालने के लिए परमेश्वर की आज्या को भली भाती टाल देते हैं हालेलुया हम प्रभू में हैं लेकिन एक सवाल है क्या हम प्रभू के हैं क्या हम प्रभू के गीतों में नास्ते बजाते और गाते हैं लेकिन सवाल है क्या प्रभू के लिए हालेलुया तो ये हमेशा आप याद रखना आप एश्यू के पीछे चल रहे हैं पर क्या सच में एश्यू के लिए चल रहे हैं या फिर अपने फाइदे के लिए यहुना की पुस्तक बारवा द्याय का बीशवी आयत में लिखा है जो लोग उस परो में आराधना करने आये थे उनमें से कुछ युनानी थे और उन्होंने गलिल के बैस सदा के रहने वाले फिलिपुस के पास आकर उससे बिंती की सिरिमान हम इशू से भेट करना चाते हैं हालेलुया साफ लिखा है कि जो लोग आराधना करने आये थे उनकी टमन्ना ये थी कि हम इशू से भेट करना चाते हैं मिलना चाते हैं हालेलुया हम कितना भी अगर सज धच के यहां पे आये कितना भी पर्फिम मार के अगर हम यहां आते हैं और कितना भी अगर हम नाचे, गाए, जूमे, कुछ भी करे अगर खुदा से हमारी मुलाकात नहीं होती है तो कुछ भी फाइदा नहीं है हर गाने वाले ने हर बजाने वाले ने हर नाचने वाले ने हर चिलाने वाले ने एक चीज आना बहुत जरूरी है कि आपका येश्यू से मुलाकात करना उसे भेट करना बहुत जरूरी है अगर हम कोई भी प्रातना में आते हैं आराजना में आते हैं हालेलुया इसलिए हम जब कभी भी आते हैं हमारा मकसद हमारा इरादा जो है वो सही होना चाहिए हालेलुया हम भी सर्दच के आते हैं हम भी पर्फिम मार के आते हैं हम भी अच्छे से सवर के आते हैं लेकिन हमारे दिल में एक ही रहता है प्रभू आज ये मीटिंग में बस तेरी महिमा हो तेरा नाम उच्छा हो तू खुश हो जाए बस फिर मैं खुश हो जाओंगा हालेलुया कुछ लोग चलती मीटिंग में उनकी खुबसूरती को सवारते रहते हैं घर पे बस नहीं पड़ा रस्ते में बस नहीं पड़ा यहाँ पे भी उनका मेकप चेकप चालू रहता है बहुत बुरी बात है हालेलुया साल का आखरी दिन आखरी रात है जितनी भी सुईयां लगाना है आज सारी सुई लगा दूँगा क्योंकि उसके बाद आप होस में आएंगे और नया साल आपके सामने होगा हालेलुया और हमेसा याद रखना जो वेक्ति सुई लगाता है वो बहुत अच्छा वेक्ति है क्योंकि सुई छुपाने के लिए नहीं चुभाने के लिए होती है हालेलुया हालेलुया कभी-कभी हम लोग को बहुत हमेसा मेटिंग में सोचते हैं अच्छा प्रचार, अच्छा प्रचार, अच्छा प्रचार है ना और मैं आपसे कहना चाहता हूँ अच्छे प्रचार की उम्मीद मुझसे मत रखो मैं अच्छा प्रचार नहीं करता मैं सच्छा प्रचार करता हूँ एश्यू ने कहा जब तुम सच्छाई को जानोगे जब तुम सत्य को जानोगे सत्य तुम्हें आजाद करेगा हालेलुया सो मैं अच्छा प्रचारक नहीं हूँ मैं सच्छा प्रचारक हूँ सच्छाई को बोलने वाला और वो सच्चाही आज आपको आजाद करेगे हलेलुया हमने वो मीठा मीठा प्रचार करना हमने बन कर दिया जादा मीठे के वज़े से लोगों को डाइबिटीस हो जाता है इसलिए हमारे प्रचार में हमने करेला लेकर चलते हैं बाज लोगों को बोलो खाएगा करेला कभी नहीं रहेगा मरेला हालेलुया है ना तो मेरे प्यारो जैसे अगर आपको कोई पूछे आप यहां पे क्यों आए तो कुछ लोगों कहते हैं नहीं पाश्टर नहीं बोला आने के लिए मतलब अगर मैं बोलू मत आओ तो आप नहीं आएंगे अगर मैं कोग खाना मत काओ तो आप नहीं खाएंगे हलिलुई हज़िया यहां पर लिखा है कि जो लोग उस परो में आए थे अराधना करने के लिए उनके अंदर एक बात थी कि हम एशु से भेट करना चाहते है एशु से मिनना चाहते है हलिलुई है और मेरा हमेसा यह ही रहता है चाहे मैं प्रचारक रहूं या कोई और प्रचारक रहे मेरा हमेसा एक ही रहता है प्रभू मैं आपसे बेट करना चाहता हूं और कोई आपकी जिन्दगी कोई भी मिटिंग कोई भी सबा इसी ना हो कि जिसमें आप परमिश्वर से आपने बेट नहीं किया कई बार हम सब को मिल लेते और बहुत खुश हो जाते आज तुम्हें सब को मिला सब के साथ फोटो की जाया उसको पूछो क्या आपने एश्यू से मुलकात की क्या हलेलुया हमारा मीटिंग में आना सफल कब होता है हम धन्य कब होते मीटिंग में आके नाच के गा के जुम के चिला के नहीं जब एश्यू से मुलकात हो जाती है उसका एक असपर समय हो जाता है हम धन्य हो जाते हैं हमारा आना सफल हो गया हलेलुया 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 अगर मैं कुछ भी करूँ सारा जमाना आए और वो जमाने का बाश्चान आए तो क्या एक बार एक बहुत गरीब वेक्ति था, भिखारी था, उसके कपड़े फटे हुए थे, उसको किसी ने इश्व मसी के बारे में बताया, उसको बहुत अच्छा लगा, और उसको कहा गया, कि हर संडे हमारी प्रातना होती है, तो आप जरूर आईएगा, और वो वेक्ति आया, वैसा ही गंदा फटा हुआ कपड़ा पहन के प्रातना में आया, तो वहां के जो बड़े-बड़े मुख्य लोग थे, उन लोगों ने उसको देखा, क्योंकि वो जो प्रातना थी, वहां पे सब अमीर लोग आते थे, अच्छे-च्छे कपड़े पहन के लोग आते थे, को बहुत गुस आया, मिटिंग खतम होने के बाद, उन्होंनों उस गरी भीकारी वेक्ती से कहा, देखो, आपको हमने इदर बुलाया, आप आये अच्छी बात है, लेकिन ध्यान में रखो, इदर जब भी आओगे, अच्छा कपड़ा पहन के आने का, हालिलुया, अच्छा कपड़ा पहन के आने का, फटा हुआ कपड़ा पहन के नहीं आने का, उसने का ठीक है सर, अगले संडे, बिकारी है ना, कितना भी चेंज करेगा, तो कहीं ना कहीं, तो होल रहेगा ना, कोई कपड़ा यहां से फटा है, तो कोई यहां से फटा रहेगा, तो कोई यहां से फ तो तिन संडे उसको बोलते गए दुसरा कपड़ा पहन के आओ अच्छा कपड़ा पहन के आओ और यह हर बार चेंज करके आता था लेकिन आपको मैंने पहले भी का अभी भी कह रहा हो भी कारी है ना तो कोई उम्मीद नहीं रख सकते कहां कहां होल रहेगा कहां कहां फटा र पहन के आओ पर तुम सुनते नहीं वो जब बी आते हो तुमारा कपड़ा फटा ही रहता है तुमारे कपड़े में होल रहता ही है तो हम तुमको अभी लास वार्निंग देते हैं कि अगले संडे जब प्रातना में आओगे एकदम अच्छा कपड़ा पहन के आना उसने कहा ठीक है और ये भी कहा देखो येश्यू को पूछना येश्यू को पूछना कि कैसा कपड़ा पहन के दर आने का तुमको येश्यू मसी बताएगा कि यहां कैसा कपड़ा पहन के आने का उसने का ठीक है सर और वो घर चले गया उसने येश्यू मसी से प्रातना किया और फिर से कोई वो विकारी है ना आप समझ जह मैं क्या कह रहा हूं फिर से उसकी कपड़े अलग-अलग कलर में चेंज हो रहे हैं लेकिन उसका वो होल वो फटापन जाने रहा है हालेलुईया हालेलुईया और फिर से इन लोग ने उसको देखके इनका पूरा सब जो में में लोगते लिटिंग घतम हुआ उसको साइड में लिया हमने तुमको क्या बोला था तुमको बोला था ना इधर अच्छा कपड़ा पहनके आने को तुमको बोला था ना, ऐसो पोछने के लिए तो उस ने कहा मैं ने इस्ष्व मसीष को पूछा कि वहां प्राथ्णा में जाने के ल कि मुझे भी नहीं मालूम कि तू वहां कैसा कपड़ा पहन के जाने का क्योंकि मैं अभी तक उस प्राथना में गया ही नहीं क्या हालिलुया आपको समझ रहे हैं क्या इस सुनके आपके पैरों तली जमीन ख़सकना चीए हालिलुया ऐसी बहुत सारी प्रात्नाई होती है जहां पर उसके नाम के गीत होते हैं उसके नाम के सारे इंस्ट्रुमेंट बसते हैं लेकिन वही नहीं होता आप समझने में क्या वरो उसके गीत बसते हैं उसकी मुजिक बसती है उसके नाम से लोग नासते गाते जूमते हैं लेकिन वही नहीं होता तो क्या होता है फिर हलेलुया हलेलुया एश्यू मसी हमारे जिंदगी में होना जरूरी है हमारे परिवार में होना जरूरी है और सिवकाई में एश्यू का होना जरूरी है और जहां पर भी हम एश्यू के प्रात्ना में जाते हैं उससे मुलाकात करना बहुत जरूरी है हालेलुया हालेलुया मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आज हर एक विक्ति येश्यू से मुलाकात करेगा क्या आप तयार है क्या आप तयार है सिर्फ परमेश्चर के वच्छन को आप सुनते रहो हालेलुया हालेलुया और आज येश्यू आपसे मुलाकात करेगा अगर आप करना चाहते हैं तो वो मुलाकात भी करेगा और आज आपसे वो बात भी करेगा और इतना ही निया आज वो आपको अस्वरस भी करेगा हालेलुया बाइबल में लिखा है पुरानी बातें बीद गई और और एक बात लिखी है कि जो बातें पीछे रहे गई उसको मैं छोड़कर उसको भूलकर मैं आगे एक और दोड़ा चला जाता हूँ आपके जीवन में ये दो बात हमेंसे रहना चीए जो बातें पुरानी हो गई उसको भूल जाओ हालेलुया किसी ने आपसे जगड़ा किया है किसी ने आपकी बुराई की है किसी ने आपका पैसा खाया है किसी ने आपका नाम खराब किया है किसी ने आपको बहुत दुख दिया है चोट पहुंचाया है भूल जाओ हालेलुया बाइबल कहती है कि पुरानी बातें बीद गई हलेलुया और पॉलुस कहता है कि जो बातें पीछे रहे गई उसको मैं भूल कर आगे की ओर दोड़ा चला जाता हूं ताकि मैं वो इनाम पाऊं जो परमेश्वर ने मेरे लिए रखा है हलेलुया आपको पता भी है कि परमेश्वर ने आपके लिए बहुत कुछ रखा है हर दिन के लिए रखा है हर हपते के लिए रखा है हर महीने के लिए हर साल के लिए हर पद के लिए प्रभू ने आप सब के लिए कुछ ना कुछ रखा है हलेलुया सिर्फ साल में एक बार नहीं, हर महीने, हर हपता, हर दिन, उसने आप के लिए कुछ न कुछ रखा है, लेकिन प्रावलम क्या है, हम अकसर पुरानी बाते भूल नहीं पाते, जो बाते पीछे रहे गई उसको हम छोड़ी नहीं पाते, और उसके लिए जो कुछ हमारे आगे प पहुंसते और हम उसको नहीं पाते, बहुत सारे लोग हैं, जिन के लिए प्रभू ने बहुत सारी आशिश रखी थी, उनके लिए बड़ा पद रखा था, बहुत सारी उनके लिए परमेश्वन ने चीजे रखी थी, लेकिन लोगों अपनी जिंदगी में नहीं पाया, क्य की दो बात, पुरानी बाते भूलना सके और जो बाते पीछे रहे गई उसको छोड़ना सके, हमेंसे आपका लाइफ का ये क्यरेक्टर होना चीए, जो जो बाते पुरानी होती है, उसको भूल जाओ, अक्सर जब जगडा होता है तो लोग कहते हैं, मैं अभी तक भूला नह कि मुझे सब यादे तुमने मेरे साथ क्या किया है, मतलब दस साल हो गया, अभी तक आप नहीं भूले, हलिलुया, इंसान की ये आदत है, कि अगर किसी ने उसके साथ भलाई और अच्छाई की है, तो हपते बर में भूल जाता है, महिने भर में भूल जाता है, अगर किसी ने कुछ बुरा किया है, तो ददद साल बीतने पर भी लोग नहीं भूलते हैं, हलिलुया, लेकिन परमिश्टर के वचन हमें सिखाता है, कि पुरानी बाते बीत गई, और जो बाते पीछे रहे गई है, उन्हें भूल कर आगे की और जिन्दगी में बढ़ते जाओ, आगे की और दोड़ते जाओ, क्यों? जो कुछ भी तुम्हारा जीवन में चले गया, चाए जल गया, चाए गल गया, चाए बह गया, आपको लगता है, वही मेरा सब कुछ था, परमिश्टर कहता है, वह कुछ नहीं था, जो मैंने तेरे लिए रखा है, वह कुछ ऐसा रखा है, जो तेरे आँखों ने नहीं दे हालिलूइया, हालिलूइया, आप मैं से कई लोग होंगे, आपका घर चले गया होगा, प्रॉपर्णी चली गई होगी, पैसा चले गया होगा, बहुत कुछ आपका चले गया होगा, टेंशन मत लो, जब गलिल के काना में जब किसी का विवाता साधी थी तो ऐसा लिखा है दाकरस समाप्त हो गया हालिलुया और जो दाकरस उन लोगों ने पिया उनको लगा यही सबसे बहत्रीन सबसे अच्छा वाला है और खतम हो गया और कहा भी गया अब दाकरस नहीं है फिर अचानक से एश्व मसी ने जान से सुनो अचानक से एश्व मसी ने उसके चेलों से कहा कि जो छे घड़े हैं उनमें पानी भर दो हालिलुया घड़े में किसने भरा पानी चेलों ने भरा पानी पर किसने की महरबानी अलेलुया ये लोग तो पानी भरके हट गए लेकिन इश्यमसी का करिस्मा देखो उसने दाकरस बना दिया और आपको बता दू ये वो घड़े थे जो बाहर पड़े थे हालेलुया ये वो घड़े थे जो बाहर पड़े थे हम लोग भी वही हैं हम थे वो घड़े जो बाहर थे पड़े दया कि खुदा ने आज अंदर आके हो गए खड़े हालेलुया कई लोग सोचते हैं, लोग मुझे भाव नहीं देते हैं मुझे आइरे गहरे गिनते हैं गिनने दो आप अपने आपको समझो कि आप क्या हो आपके अंदर क्या डाला गया है वो आप देखो हालेलुईया और आपको बता दू एश्यु मसीने आप सब के अंदर कुछ ऐसा डाला है अगर आपको पता चल जाएगा तो आप छूपने बैटेंगे हालेलुया कई लोग कहते हैं क्या मेरी जिन्दगी में रह गया है क्या परमिशन ने मुझे दिया है तेरे अंदर एक ऐसा पानी डाला गया है हालेलुया जिसका आपको खबर नहीं है और एक घड़े का पानी वो जो दाखरस बन गया था वो एक घड़े का पानी हजारों के काम आया आप अकेले हो आपकी जिन्दगी अकेली है लेकिन लाखों के काम आनी वाली चीज है कई लोग अपने आपको बहुत तुछ समस्ते बहुत नीचा गिराते मैं क्या हूँ मेरे पास क्या है मैं क्या कर सकता हूँ आपके घर के बात नहीं कर रहा हुआ है हालिया देखता हूं जब किसी आइने को तो बस अपना ही चेहरा नजर आता है पर देखता हूं जब खुदा के चेहरे को तो सारा जहां मुझ को नजर आता है आलेलुया आज बहुत सा लोग पेपर पूरा पढ़ लेते नूस पूरा देख लेते बाइबल पढ़ने को टाइम नहीं है धन है वो आखे धन है वो आखे जिसके नीचे से परमेश्वर का वच्छन गुजरता है हालेलुया हालेलुया सो भले आप अकेले आपको लगता है मैं अकेला हूं मैं एक अकेला घड़ा हूं मैं क्या कर सकता हूं मैं आप से कहना चाता हूं आप अकेले घड़े हो लेकिन आपकी जिन्दगी हजारों लाखों के काम आएगी हालेलुया हालेलुया अगर परमेश्वर मेरी जिंदगी का इस्तमाल कर सकता है तो तुम्हारी क्यों नहीं परमेश्वर कभी भी पचपात नहीं करता हालेलुया हालेलुया जो पोहितरात्मा मेरे अंदर डाला गया है वही पहुत्रात्मा आप सब के अंदर है एक घड़े में जो पानी था दुसरे भी घड़े में वही पानी था तिसरे में भी वही पानी था आपको ये जानना जरूरी है मेरे अंदर जो एश्यू है तुम्हारे अंदर भी वही एश्यू है मेरे अंदर जो पोईत्रात्मा है वही तुम्हारे भी अंदर है हालिलुया हालिलुया अलग-अलग इश्यू नहीं है और अलग-अलग पोईत्रात्मा नहीं है तुम्हारी सकल मेरी सकल तुम्हारी अकल मेरी अकल अलग है लेकिन तुम्हारे और मेरे अंदर का येश्व एक है तुम्हारे और मेरे अंदर डाला हुआ पोईतरात्मा वो एक है सेम है हालेलुया तो एक घड़ा हजारों के काम आया तो दुसरा भी घड़ा हजारों के काम आया अगर मिली जिन्दगी लोगों के काम आ सकती है तो तुम्हारी भी जिन्दगी लोगों के काम आ सकती है बहुत सारे लोग अपने जीवन में प्रभू को काम करने का मौका नहीं देते हैं वो खुद ही इतना काम करते हैं इतना काम करते हैं उनके कामों में इतने वेस्ट हो गए हैं कि खुदा को उनकी जिन्दगी में काम करने को नहीं देते हैं इतना काम करते हैं इतना कमा रहें छाप रहें कि उनकी जिन्दगी में खुदा काम नहीं कर पा रहा है लेकिन वह बहुत काम कर रहे है हलो आप इस दुनिया में कितना भी काम कर लो आपके काम करने से किसी की जिन्दगी नहीं सवरेगी लेकिन अगर खुदा ने तुमारे जि सो हम कितना काम करते हैं घर में हम कितना काम करते हैं company में factory में उससे ज्यादा उससे ज्यादा important यह है कि क्या प्रभू मेरे जीवन में काम कर रहा है क्या हलो हलेलुया हम कितना भी इस दुनिया में काम करें एक दिन सब वेर्थ में चला जाएगा पर वो जिस किसी की जिन्दगी में जो कारे करता है वो यहां पे भी जिन्दा रहेगा और वहां पे भी वो कारे जिन्दा रहेगा क्योंकि बाइबल में लिका है जो कारे खुदा सुरू करता है उसको कभी कोई माई का लाल रोक नहीं सकता है अलेलुया सो होने तो ये जिन्दगी में प्रभू काम करें आज प्रभू स्वर्ख से देखके बहुत दुखी होता है कि इन लोग को जिन्दगी मैंने दी लेकिन ये लोग अपनी जिन्दगी में मुझे काम करने ही नहीं देते इतना काम करने में ये लोग व्यस्त है कि मुझे इनके जिन्दगी में काम करने को टाइम नहीं मिल रहा है हमालो है rhymes合 2 बोलो ये जिंदगी खुदा ने दी है बोलो बोलो मैं छोड़ोंगा ने आपको ये जिन दी खुदा ने दी है और ये जिन्दगी में खुदा को काम करने दो hai बोहत काम कर लिया बोलो बाज युल्वाय को बहुत काम बेर लिया आपने बहुत काम कर लिया बहुत कमा लिया बहुत बना लिया अभी नया साल आ रहा है प्रभू को इज्जस से इमानदारी से वफादारी से अपनी जिन्दगी मुझे को काम करने दो हलो कितने लोग चाहते हैं कि आने वाले साल में परमेश्वर तुमारे जिन्दगी में काम करे करता रहूं। यह देखो यह है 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 अलेलुया फिर से कहूंगा आप कितना भी काम कर लो अपने घर में कंपनी में फैक्ट्री में स्कूल में कॉलेज में हलो सब करके भी कुछ नहीं के बराबर होगा इसलिए उसको अपनी जिन्दगी में काम करने दो हलो यह वो घड़े ते जिसमें पहले और किसी ने पानी भरा था खतम हो गए उनकी मेहनत खलास लेकिन इन घड़ों ने अब चाहा कि या खुदा तू हमें भर दे लोगों ने भरा तो हम खाली हो गए सपाट हो गए बरबाद हो गए हम लुट गए खुदा अब तू हमें भर दे आलेलुया और फिर जब येश्यू मसी ने भरवाया यानि कि येश्यू मसी ने भरा फिर घड़े खाली होने का नाम ही नहीं है लोग पी पी के ठक गए और उन्होंने एक बात कहा कि हमें तो लग रहा था पहले वाला ही अच्छा है लेकिन नहीं अब जो पी रहे हैं वो से अच्छा है मतलब आपको लगता है कि मेरा जो जिन्दगी में अच्छा था वो सब तो चले गया वो सब तो खतम हो गया मैं आपसे कहना चाहता हूं जो दोस्त चले गए जो सहीली चले गए अच्छा हुआ चले गए तुम्हें छोड़ के अच्छे दोस्त अच्छी सहील अब आएगे जिन्दगी में जो ज्वाप चले गया जाने दो जो नोकरी चली गई जाने दो मैं कहता हूँ ये शिव मसी के नाम में भोशवानी के तोर पे अगर किसी का पती किसी को छोड़ के गया है किसी की बीबी छोड़ के गई है येश्यू ना स्री के नामे कह रहा हूं वही वापस आपकी जिन्दगी में आएगा हलो आप कहेंगे पाश्टर आपको नहीं पता उस आदमी ने बुझे बहुत सताया है बहुत रुलाया है अब आएगा ना वो सतायगा नहीं रुलायेगा नहीं इतना प्यार करेगा इतना प्यार करेगा आप कहेंगे या खुदा तेरा लाख लाख सुक्र है इससे वापस सच में तुने लोटा के मेरे साथ बहलाई की हालेलुया हालेलुया अब अगर किसी की बीबी लोट के आएगी तो याद रखना वो सुदर के आएगी सवर के आएगी आप भी क्या याद करेंगे उसके हाथों के काम बड़े कमाल के होते हैं हलो जितने भी बाइबल में लिकाए कि विद्वा थी एक अवरत थी, 18 साल से कूबडी थी कोई उसको सिधा नहीं कर सका कोई उसको सुदार नहीं सका सिर्फ येशू ने हाथ रखा सिधी हो गए किसी का पती तेड़ा है किसी की पतनी तेड़ी है येशू का हाथ मैं कह रहा हूं येश्यू नासरी के नाम में उस आपके पती के उपर पतनी के उपर परमेश्वर का हाथ जाने वाला है और वो सीधा होगा येश्यू के नाम में कह रहा हूँ वो सीधा होगा सीधा होगा स्विकार करो अगर किसी का पती अगर चले गया है पत्नी चली गई है या फिर आपका पती बिगड़ा है या पत्नी बिगड़ी है तो मैं कह रहा हूँ एश्यू नासरी के नाम में परमेश्वर का हाथ उसके उपर आने वाला है और वो सिधा होगा बहुत सारे लोग सहेमत नहीं है बहुत सारे लोगों के घर की परिसिदी बहुत बिगडी हुई है बहुत सारी लोग की जिंदगी बिगडी हुए, जीना नहीं चाहते, मैं आपसे कह रहा हूँ, नए साल में, एश्यू मसीह के नाम में, आपके लाइफ के उपर, आपके फैमली के उपर, आपके हर चीज के उपर, मिनिश्टी के उपर, उसका हात आने वाला है, और सब कुछ स हालेलुया, और आने वाला जो नया साल है मेरे प्यारो, उस साल में, बहुत कुछ परमेशर करने वाला है, हालेलुया, तुम्हारा जो सारा दुख है, वो आनंद में बदनने वाला है, क्या आप यह से और आमीन कह सकते हैं, मैं कोई भवश दखता नहीं हूँ, लेकिन एक जिनको परमेश्वर का आत्मा अगवाई करता है और एक ऐसे लोग जो विश्वास से वच्णों को लेकर बोलते हैं हालेलुया और हमने हमारे जिन्दगी में हमेशा परमेश्वर के वच्णों को लिया है और विश्वास से हमने बोला है और प्रभू विश्वास करने वा आमीन बोल सकते हैं कि आने वाला जो नया साल है उस नय साल में आपके साथ कुछ होने वाला है कि तुम्हारा सारा दुख आनंद में बदलने वाला है और ये साल भर में तुम्हारी हुई सारी नाम धराई, बदनामी बेजती आने वाले साल में इज़्जत में बदलने वाली है हालेलुया और तुम्हारे सारे रोक, सारे जो दर्द हैं, पिड़ाए हैं, वो चंगाई में बदलने वाले हैं हालेलुया और जितने भी कुएं सैतान ने आपके बंद करके रखे हैं आशिशों के वो अब नहीं साल में सारे बंद कुएं खोल दिये जाएंगे हालेलुया जितने भी लोग विस्वास से यस आमिन बोल रहे हैं उन्हीं का कुवां खुलेगा बागी का नहीं बाद में कुछ लोग कहेंगे उन्होंने बोला था बंद कुवां खुलेगा मेरा अभी भी बंद है क्योंकि जब हम बोल रहे थे तब तुम्हारा मूँ भी बंद था हालेलुया अगर आज अपना मूँ खोल कर विस्वास से यस और आमिन कहेंगे तो आपके जीवन में जितने भी आशिश के कुवें बंद हैं सारे कुवें खुल जाएंगे हालेलुया और आने वाले नए साल में सारे खाली बरतन सारे खाली बरतन भर दिये जाएंगे इस कलिस्या का एक भी बरतन खाली नहीं रहेगा आप कहेंगे मैं तो यहां का नहीं मैं तो कहीं और का हूँ बस आज के लिए आया हूँ तो आप के लिए भी मैं कहना चाहता हूँ आने वाले साल में प्रभू आपको भी भरने वाला है हालेलुया और जो कुछ भी तेड़ा है इस साल में आपका तेड़ा रहे गया सीधा नहीं हुआ वो आने वाले साल में सब कुछ सीधा होने वाला है हालेलुया दो को यह विशुवास करना और कहना एक बहुत बड़ी चीज है एक आदमी था बाइबल में 38 साल से रगड़ रगड़ के घसर घसर के घसर घसर के जी रहा था और उसको चंगाई के लिए तरस रहा था और उसको चंगाई नहीं मिली क्योंकि हर बार उससे पहले कोई न कोई आगे बढ़के उड़ी मारता था और वो चंगा हो जाता था लेकिन फिर भी एक आस लिए विश्वास लिए 38 साल से वो घूम रहा था कि कभी न कभी तो मेरा नम्मर लगेगा और उसके उस विश्वास को देखकर उसके उस आस को देखकर एश्व मसी महा पे आया और उसको पूछा क्या तू चंगा होना चाहता है उसने कहा प्रभू मेरे पास कोई नहीं है एश्व ने कहा अरे मैं हूना आप किसका इंतजार कर रहे आप किसकी आसा लगाए है कि कोई आएगा आपकी जिंदगी में खुशियां लाएगा नहीं कोई आएगा तुमारे आशू पोछेगा नहीं कोई आपकी मदद करेगा भलाई करेगा नहीं वो आचुका है वो आचुका है अब किसी के सामने हाथ फैलाने की जरूवत नहीं है अब किसी और के ओपर विश्वास भरोसा करने के और उनसे आस रखने की जरुवत नहीं है क्योंकि वो आ गया है और वो जो कर सकता है वो जो दे सकता है वो दुनिया में आपको अपने भी नहीं दे सकते आलेलुया पाया प्यार जब से येश्यु मसी का भूल गया गम मैं जिन्दगी का पाया प्यार जब से मैं येश्यू मसी का भूल गया गम मैं जिन्दगी का दे का चेहरा जब से येश्यू मसी का खयाल भी नाया और किसी का हालेलुया मेरे जिन्दगी भी परमिश्वर के बहुत ऐसान है हालेलुया ना जाने कितने ऐसान हम पे खुदा के गर गिनने लगे तो तारे कम पड़ेंगे आसमा के हालेलुया आपके उपर भी परमिश्वर के बहुत आइसान है वह आपने समझना चीए हालेलुया यह साल आज खतम हो जाएगा और साल खतम होने आ गया और आपको यह भी पता होना चीए 2018 के अंदर बहुत सारे जमान लोग बुड़े लोग किसी का पती किसी की पत्नी खतम हो गया धन्य है आप लोग साल खतम होने आ गया आप अभी भी जिन्दे हैं हालेलुया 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 दो आज़ाटरा में कई लोग खतम ओंगे साल भी अभी समझों खतम ही हो गया लेकिन आप खतम नहीं हुए यह उसका हाथ तुमारे उपर बना हुआ है यह उसका रह्म और करम है तुम पर हालेलुया कई लोग 2019 देखने के लिए तरस गए अलिलुया नहीं देख पाए लेकिन आप देखने वाले हैं मैंने कहाँ आप देखने वाले हैं और बहुत अच्छे से देखने वाले हैं मैंने पहले भी कहाँ भी भी कहूंगा 2019 आप के लिए सारे बंद कुए खुलने वाले हैं चाहे पतनी, चाहे पती, चाहे बच्चे, चाहे व्यापार, चाहे कामधंदा, जो कुछ भी तेड़ा बिगड़ा है, सब 2019 में सब सीधा होने वाला है, हालेलुया, आपकी चंगाई आपका इंतजार कर रही है, हालेलुया, आपकी आशिशें आपका इंतजार कर रही है, हम ल उसका बेटा मर गया था, और उन लोग मुर्दा लिये जा रहे थे, और आंसू बहा रहे थे, दांसे सुनो, एक विदुआ थी, उसका बेटा मर गया, जमान बेटा मर गया, और उसकी अर्थी मयत को लिये वे लोग जा रहे थे, और ऐसा लिकाए गाओं के बहुत सारे लोग एक ऐसी पब्लीक, जहां पे सिरिफ मृत्यू है, जहां पे सिरिफ आंसू है, बिमारी है, दर्द है, पीडा है, और एक ऐसा समू जिसके पास आनंद है, शान्ती है, चंगाई है, छुटखारा है, जिन्दगी है. हलो, हो सकता है, 2018 आपके लिए आंसू रहा हो, बिमारी रहा हो, दर्द रहा हो, करजा रहा हो, गरीबी रहा हो, और आपके लिए पीडा का साल रहा हो, लेकिन 2019, जिन्दगी में बदलने वाला है, चंगाई चुटखारे में, खुशियों में बदलने वाला है, बरबादी नही आबादी में बदलने वाला है हालेलुया जो भी मूर्दा जो भी बाते चोड घाओ दुख लिए आप गूम रहे हैं आज सारा मूर्दा पटक दो मरी हुई बाते बेकार बाते फालतू बाते गुस्से वाली बाते चोट वाली बाते नफरत वाली बाते बदले वाली बाते आश्मा की बाते आश साब पटक दो क्योंकि हम लोग जिंदगी वाले में प्रवेस करने जा रहे शांती आनन खुशियों में हम प्रवेस करने जा रहे हालेलुया और इश्यू मसी ने उसके बेटे की अर्थी को छू लिया हालेलुया और वो उठकर बैड़ गया अचानक से मृत्यू जिंदगी में बदल गई अचानक से मातम खुश्यों में बदल गया अचानक से जो पीडाएं हैं वो चंगाई में बदल गई ऐसा ही आपके साथ भी होने वाला है बहुत आंसू बहाया बहुत मृत्यू को देखा बहुत बिमारी दर्द और तकलिफें आपने सैली लेकिन अब 2019 में प्रभू ऐसा नहीं होने देगा क्योंकि 2019 में इश्य मसीख खड़ा है आपका स्वागत करने के लिए हालेलुया वो कह रहा है बस 2019 में प्रवेस करो तुम्हारी मुलाकात मिर्द्यू से नहीं जिंदगी से होगी तुम्हारी मुलाकात बिमारी से नहीं चंगाई से होगी तुम्हारी मुलाकात आंसू से नहीं खुशियों से होगी हालिलुया मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ मैं बहुत बड़े विश्वास से कह रहा हूँ और अगर आप विश्वास से यस और आमिन बोलते हैं तो येश्यू नासरी के नाम में कहता हूँ तुम्हारे साथ ऐसा ही होगा हालिलुया हालिलुया खुश लोग सोचते हैं आप बोलते हो अच्छा बोलते हो लेकिन अच्छा करेगा कौन वो हम जिन्दगी की बाते बोल सकते हैं जिन्दगी नहीं दे सकते हैं हम चंगाई की बाते बोल सकते हैं चंगाई नहीं दे सकते, देने वाला तो वो है, क्या आपको उस खुदा पे भी शक है, हालेलुया, हालेलुया, और और एक वच्चन है, कुमार जो है, कुमार के बारे मिलिका इर्मया का, अट्रा अध्याई का, कि वो मिट्टी का बरतन वो बना रहा था, और उसके हाथ से व बरतन तूड़ गया, और फिर उसने उसको अपनी समझ के अनुसार एक नया आकार दे दिया, हालेलुया, ये साल के अंदर बहुत सारे लोगों की जिंदगी, परिवार, काम, दंदा, व्यापार, बहुत सारी चीजें, बिगडी हैं, तुटी हैं, लेकिन मैं आप से फिर से कहना चाहता हूँ, 2019 में उसके सामर्द के अनुसार, उसकी समझ के अनुसार, उसकी कुवत के अनुसार, एक नया रूप, एक नया रूप मारे लाइप में, फैमली में, मिनिश्टी में आने वाला है, अभी तक आप अपने समझ के अनुसार, अपने हिसाब से चाहते थे न, इसके लिए सब कुछ बिगड गया, तोट गया, बिखर गया, अब उसके समझ के अनुसार, उसके धिमाग के अनुसार, उसके इच्छा के अनुसार, उसके सामर्थ के अनुसार, उसके योजना के अनुसार, अब तुमारे जिन्दगी में काम होने वाला है, हालेलुया आपने प्रभू से कहना प्रभू मैंने मेरे हिसाब से जिंदगी को बहुत बनाने की मेरे फैमली को, सेवकाई को हरे चीज को मैंने बहुत बनाने की सवारने की, सजाने की कोशिश की प्रभू लेकिन मजा नहीं आया अब तु ही कुछ ऐसा कर दे तु ही मेरे जिंदगी बना दे तु ही मेरे परिवार को बना दे तु ही मेरे जिंदगी के हर चीज में हाथ डाला तु ही बना हालेलुया किसी ने कहा अगर तुम अपना सब कुछ खुदा के हाथ में दे दोगे तो तुम्हारे हर चीज में तुम खुदा के हाथों को देखोगे हालेलोया मैं तो बहुत बेसबरी से 2019 के लिए उतावला हूँ 2019 मुझे कुछ नहीं देगा 2019 के महिने, सप्ता और दिन मुझे कुछ नहीं देंगे लेकिन 2019 साल भर में महीने भर में हपते भर में हर दिन में हर पल में वो मुझे बहुत कुद देता रहेगा क्योंकि हर दिन का वो मालिक है हालेलुया हालेलुया कभी-कभी लोग कहते हैं यह साल मेरे लिए पनाउटी रहा यह दिन मेरे लिए पनाउटी रहा पर कभी नहीं बोलते महीं पनाउटी है हालेलुया हम कभी भी किसी भी साल को किसी भी महीने को किसी भी हफ्ता को किसी भी दिन को हम दोश नहीं लगा सकते क्योंकि हर दिन का मालिक वो है हर दिन का बनाने वाला परमेश्वर है और बाइबल कहती है उसने जो कुछ किया जो कुछ बनाया सब कुछ अच्छवा बनाया ह हालेलुया हालेलुया और थोड़ा सा बोलके मैं खतम कर रहा हूँ अगर आप लुका की उस तक में अगर आप पढ़ेंगे नौ का फिप्टी से बन से लेकर सो वहाँ पे एश्यु मसी का एक बुलावा था तीन जन के लिए मैं आप से कह रहा हूँ परमेश्वर आपको बुला रहा है पिछले इन सारे सालों में आप बहुत वैस्त रहे बहुत बिजी रहे बहुत काम किया बहुत मेहनाद की पर अब मैं आप से कहना चाहता हूँ 2019 में परमेश्वर आपको सब को उसके लिए उसके कारे के लिए बुला रहा है और कुछ यहाँ पर ऐसे लोग है जिनको विसेश रूप से वो आपको बुला रहा है कुछ ऐसे लोग है जिनको विसेश खास रूप से परमेश्वर आपको बुला रहा है 2019 में हालेलुया आप पूछेंगे किस लिए गुला रहा है आपको बता दू उसके बीछे पूरी रीती से समर्पन के साथ चलने के लिए हालेलुया जिन्दगी का कोई भरोसा नहीं है हमने बहुत समय बरबाद कि पर आपका ये होना चीए अभी कि प्रभू 2019 2019 जैसे ही आने वाला है प्रभू ये मेरा जीवन अभी से मैं तुझे समर्पन करते लिए एक आद्मी ने कहा ये श्री मसी आप जहां जहां जाएगे मैं आपके पीछे आऊँगा बहुत कस्मे वादे किया उसने पीछे नहीं है दूसरे को बोला तू मेरे पीछे है बोलता है मेरा बाप मर गया बस गार देता हूँ फिर आपके पीछे आता हूँ दूसरे को बोला तू आजा बोला बस आता हूँ घर के लोगों से विदा होता हूँ बस आ जाता हूँ तीनों में से कोई भी एश्यू मसी के पीछे नहीं है जांसे सुनों एश्यू की प्रात्ना में बहुत सारे लोग आते हैं एश्यू के प्रात्ना में आना कोई बड़ी बात नहीं है एश्यू मसी के पीछे चलना वो बड़ी बात है हालेलुया हम प्रात्ना में आते हैं भुरा मत मानों हम कोई महरबानी नहीं करते हालेलुया मैंने पहले भी आपको शाहरी सुना चुका दिवाने तो बहुत तेश्य मसी के नाम के पर कुछी लोग निकले उसके अपने काम के हलेलुया आज प्रभू ऐसे लोगों को ढूंड रहा है कि जिसके अंदर वो अपना कारे कर सके और उस घड़े का वो अधुत रिती से इस्तमाल कर सके हलेलुया हलेलुया सो एक ने वादा किया तू जहां जहां जाएगा मैं तेरे पीछे आओंगा वो आया ने दूसरे ने बहाना किया नए साल के लिए तीन चीज आपके लाइप में होना चीए नमबर एक कुछ तो कमिट्मेंट होना चीए अभी आपका मैं सबसे कह रहा हूँ आगे पीछे जो भी लोग दाएं बाएं बैटे सबसे अगर आप एश्यू के प्राक्ना में आए और अगर आपको एश्यू पसंद है और आपको जरब एश्यू से महुपत है तो दो हजार उन्निस आपके लिए ऐसा कुछ होना चीए कि अभी से दो हजार उन्निस के लिए आपका परमिश्वर से कुछ कमिटमेंट कुछ वादा होना चाहिए 2019 में वादा करूगा नहीं वादे आज ही आपको करना है हालेलुया दुसरा नो बहाना बाजी कोई बहाना बाजी अभी 2019 में परमिश्वर के साथ मत करना 18 में बहुत किया, बहुत बहाना मार लिया अब 2019 में कोई बहाना मत करना तिसरा अब 2019 के सामने आ रहा है यह साल बरा बहुत पीछे की तरफ देखते रहे लेकिन अब और पीछे नहीं देखना है जो भी वेक्ती इश्यू मसी में रहता है और पीछे देखता है वो पीछे ही रहे जाता है और जो आगे देखता है वो आगे बढ़ जाता है आज बहुत सर लोग अपनी जिन्दगी में आगे नहीं बढ़ पाए उनका एक सवाल है कि मैं येश्यू में हूँ लेकिन आगे क्यों नहीं बढ़ पाया हम येश्यू में हैं लेकिन पीछे की ओर हमेशा जागते देखते रहते हैं पीछे ही देगे आगे नहीं बढ़ पाए हमारे भी जीवन में बहुत कुछ हुआ पर हम क्यों आगे बढ़ गए क्योंकि हमने हमेशा आगे देखा और हर बार प्रभु ने जो कुछ मेरे लिए रखा मैं पाता चला गया हालिलूया क्योंकि जो पीछे देखते हैं वो पीछे ही रह जाते और वो प्रभु के राज के योग भी नहीं रह जाते और बार बार सैतान आपसे कहता है देखो तुमारी पुरानी जिंदगी में तुमारी पिछली जिंदगी में क्या हुआ देखो गया साल में क्या हुआ देखो गये महिने तुम्हारे साथ क्या हुआ और हर बार हम पीछे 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 ही देखते रहते और यह सच्चाई है आप अपनी मुंडी ऐसा गोमागे जड़ा दोड़ के दिखाओ पीछे की तरफ जड़ा ज़ाकने वाले पीछे ही रह जाते है और जो आगे देखते हैं आगे ही बढ़ जाते है 2019 में आपने आगे क्यों देखना है हालेलुया सब कुछ आपने भूल जाना है पती ने क्या बोला पत्मी ने क्या बोला बड़े बेटे ने, छोटे बेटे ने क्या बोला, बहु ने क्या बोला, सास ने क्या बोला, पडोसी ने क्या बोला, सेट ने क्या बोला, सेठानी ने क्या बोला, देवरनी ने क्या बोला, जेट ने क्या बोला, जेठानी ने क्या बोला, सब भूल जाना है, सिरिफ आगे क्य सब भूल जाओ सिरिफ आगे क्यों बज़ा लग बोले सब भूल जाओ आगे क्यों अब आगे जाना चाहते हैं कितने लोग 2019 में बहुत आगे जाना चाहते हैं आज ही आपके सारे दुस्मनों से कहना जा मैंने तुझे माफ दिया आलेलुया वो भी सोचेगा आज मेरा आपनी किदर जाके आ है मेरी और आज कहां गई थी मेरी बहू मेरी सास आज कहां गई थी आलेलुया आलेलुया एक ऐसी जगह जहां अच्छे अच्छे तेड़े लोग सीधे हो जाते हैं आलेलूया, एक ऐसी जगा जहां सारे बंद कुए खुल जाते हैरे का आ, एक ऐसी जगा जहां सारा जो दुख है, मातम है आनन्द में बदल जाता है इश्यू मसी ने हम लोगों को माफ कर दिया हमने भी सब को माफ कर दे है क्या करेंगे चोट लेके नफरत गुस्था लेके अलेलुया अलेलुया बाइबर कहती है अगर तुम किसी को माफ करोगे तो खुदा भी तुम को माफ करेगे अगर तुम किसी को माफ नहीं करोगे तो मैं भी तुम्हें माफ नहीं करोगा हालेलुया तो माफ करने में माफी है माफी में माफी है किसी को अगर आप माफी देते हो उसे माफ करते हो तो उसमें आप के लिए में माफी है जब आप किसी को माफ करके आजाद कर देते हो तो आप भी आजाद हो जाते हो आलेलोई या शो माफी में क्या है बोलो माफी में माफी है और क्या है माफी में बोलो आजादी है और क्या है बोलो सुकून है और आपको बता दू माफी में लंबी उमर है जो लोग नहीं माफ करते ना जल्दी टपक जाते यह सच्छा ही है नहीं माफ करने वाले जल्दी मरते जिसको भी जल्दी मरना है मत माफ करो जिसको ज़्यादा दिन तक जीना है माफ कर दो और आजी माफ कर देना और अभी माफ कर देना आपके बाजू में सैतान बैठा होगा ने ने आपने ही समझे बहले आपके बाजू में कोई बैठा होगा फिर भी हो आप तोनों के बीच में सैतान बठा कोएगा ने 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 उसको मत माफ करना उसको मत करना बाकि सब को करना उसको मत करना और आपने कहना है कालिया सैतान दुनिया में सब को माफ करूँगा तेरे को नहीं करूँगा इस दुनिया में कौन है जिसको आपने कभी माफ नहीं करने का और उसके उपर कभी रह्म नहीं खाना सैतान अलो वही एक है जिसको आप भूले से भी माफ नहीं करना उसी ने तुम्हें रूलाया है उसी ने तुम्हारे शरी में बिमारी डाला उसी ने तुम्हारे परिवार को तोड़ा उसी ने तुम्हारे सारे खुशियां लूटी है और उसी ने तुमसे पाप करवाया तुमको खुदा से अलग करवाया उस कालिया को माफ मत करना कौन है कालिया? यह तो मालूम बड़ा आपके पड़ोस में कोई है बहुत काला है अच्छा यह कालिया Alleluia सबको माफ कर दो, सबको Alleluia मैं सच कहूं, जो लोग माफ कर देते हैं वो जिन्दगी का हर पल मज़ा लेते हैं जब खाते हैं तो शांती जब काम करते हैं तो शांती जब सोते हैं तो शांती माफ करके देखो माफ करने का मज़ा माफ करके देखो मैं आपसे कहता हूँ अगर आपके दिल में किसी के लिए चोट नफरत कड़वाट है ना बस माफ करके देखो ऐसा एक जिन्दगी में ऐसा एक रास आएगा एक ऐसा मजा आएगा आप भी क्या याद करेंगे बहुत सा लोगो रात को नीद नहीं आती है बहुत सा लोग सब कुछ करते फिर भी उनके लाइफ में ना संतुष्टी नहीं है सुकून नहीं है क्योंकि किसी के बारे में चोट गुशा नाराजगी लेके बैठे है और हमारी नाराजगी हमारा गुशा हमारी कड़वाट आशमा हमारी ही जिन्दगी को बरबाद कर देगे जिसके भी घर में कचरा रहेगा उसी का घरबास मारेगा जिसके भी कबाड में दीमक लगा है उसी के कबाड खा जाएंगे आलिलुया माफ करने में बोलो भला ही है माफ करने में आजादी है माफ करने में आशीश है और आपको पता है माफ करके आप आगे बढ़ जाते हैं हाँ आपकी माफ भी आपको आगे लेके जाएगी यह सच्छा ही है अगर आज तक आपने जीवन में आप आगे नहीं बढ़ पाए तो जरत आप पता लगाओ किसी के बारे में गुस्सा है क्या उसे माफ कर दो मैं कहता हूँ आप देखो जिन्दगी में आगे बढ़ जाएगे रात को अच्छी नींद आएगी और आपको रोज अच्छा लगने लगेगा आप भी सोचेंगे मुझे ऐसा कुछ तो मिला नहीं लेकिन मैं इतना खुश क्यूं हूँ क्योंकि जब आप किसी को माफ कर देते हो खुदा बहुत खुश होता है फिर आपको खुश्यों से बर देता है आलिलुया एश्यो मसी ने माफ कर दिया हर किसी को खीलो में लटक कर दी एक हम हैं एक हम हैं कि जो किसी को माफ नहीं कर पाते आराम से महलों में बैट कर दी उसको मैं छोड़ोंगा ने उसको मैं बताऊंगा और वो खीलों में लटक कर भी कहता है हे पिता इन्हें माफ कर दे हम और आप होते तो क्या बोलते हैं या खुदा इन्हें साफ कर दे उसने कहा इन्हें माफ कर दे माफ कर दे ये नहीं जानते क्या नहीं जानते सब जानते थे उन फिर भूँस ने कहा इन्हें माफ करडे ऐलिलु्या अगर कभी आप से को यह गाएगा जान दो माफ कर जो नहीं नहीं उसको नहीं माफ करेगा आप किसको फिर माफ करेंगे हलिलुया मैं कहना चाहता हूं एक माफ़े की जिन्दकी जीओ मज़ा आ जायेगा और आप एक ऐसे वेक्ति बन जाएंगे एकदम से माफ करने वाले वेक्ति आप फेमस हो जाएंगे कहेंगे ये माफी वाल आद्मी है कौफी वाला ने माफी वाल आद्मी है सबको माफ करते ने बता है हलेलुया दिल जिसका हरवक साफ होता है खुदा भी हर्वत उसके साथ हुआ खुदा करे तुमें जिन्दगी में कभी कोई गम न हो खुदा करे तुमें जिन्दगी में कभी कोई गम न हो खुशियां वो तुमें इतनी दे कि कोई छिने तो भी कम न हो लूटने वाले हमें लूट लूट के ठक जाएंगे उटने वाले हमें लूट-लूट के ठक जाएंगे, हमारा खुदा हमें इतना देता रहेगा, जिएंगे जिन्दगी हम बास्चा की तरा, जमाना हैरान होकर देखता रहेगा। अलेलुया, जो नए साल के लिए जो संदेश था, वो खत्म हो चुका है, और हम सिर्फ आपका दो-चार मिनेट लेंगे, कि हम इस समय प्रभू से हम पच्चताप करें, साल बर में जो भी हमसे पाप गलती हुई है, हम परमिश्वर से माफी मांगे, और जिस किसी को भी हमने श शमा करें, हालेलुया, हालेलुया, कितने लोग शमा करने के लिए और शमा मांगने के लिए तयार है, आप तयार है, पका, ओके, आई हम खड़े हो जाए, कोई भी यहां वा नहीं करेगा, सिर्फ आपका दो-चार मिनेट, आपको माफी मिलने वाली है, और आपके सारे श्राप, सारे बंदन कटने जा रहे हैं, सिर्फ दो-चार मिनेट बस, आप सब मेरे साथ यह प्रातना किजिएगा, कहो प्रभु इश्यू, यह 2018 में, साल बर में, जितने भी पाप, जितने भी अपरात, जितनी भी बुराईयां, जितनी भी गलतियां, जितने भी गलत का, मुझसे हुआ है, और मैंने किया है, मैं कबूलता हूँ, मैं बच्चताब करता हूँ, मेरे सारे पापों के लिए, सारी बुराई के लिए, सारे गलत और गंदे कामों के लिए, मैं बच्चताब करता हूँ, मैं शमा मांता हूँ, यश्यमस्ई, मुझपे दया कर, मुझे माफ कर दे, मुझे माफ कर दे, तेरे लहू से, मुझे दो दे, शुद कर दे, पवीतर कर दे, एश्यू मसी जैसे तूने मुझे माफ किया आज मैं भी उन सारे लोगों को जिन्हों ने मुझे दुख दिया है मुझे रुलाया है मुझे चोड पहुचाया है मेरी बुराई की है मेरा बिगाडा है मेरा जिल लिया है मेरे सारे दुस्मनों को मैं शमा करता हूँ शमा करता हूँ उन्हें आशीर देता हूँ उन्हें आजाद करता हूँ येश्यू मसी के नाव है प्रभु येश्यू सबी लोग कहें प्रभु येश्यू मेरे स्वेम के दौरा जिस किसी के भी दुआरा मेरे जीवन पर आए वे जितने भी श्राप हैं गालियां हैं बदुआएं हैं कोसना है नखारे जाना है तुझ किने जाना है गिर्णा किये जाना है येश्यू मसी के नाम में मेरे जीवन के उपर से तोड़ देता हूँ देवस्ता के जितने विश्रा मेरे जीवन पर है येश्यू के नाम में तोड़ देता हूँ किसी भी तरह का जादू टोना तंत्र मंत्र जाड़ भूग मेरे नाम से, मेरे विरोध में, जो भी खिया गया है, उससे तोड़ देता, दुष्ट सैतान और दुष्ट आत्माओं के, मेरे जीवन के विरोध में, बनाए हुए हरे प्रकार के, हानी के हत्यारों को, चलते तीरों को, उसके गड़ों को, उसके अधिखारों को, उसकी सामर्थों को, ये शियु मसी के नाम को, तोड़ देता, ठा देता, गिरा देता, नस्ट कर देता, और अपने आपको आज़ाद करता, अपने आपको आज़ाद करता, प्रभु आज मेरा जीवन आपको सौंप देता अब आप मेरे जिन्दगी में काम करो मेरा जीवन आपको सौंप देता अब मैं मेरे लिए नहीं मेरे अपनों के लिए नहीं बस तेरे लिए जिऊंगा यह जिन्दगी तुने लिए ये जिन्दगी तेरे काम आने दे एश्यू मस्य के नाम में प्रातना करता हूँ सुन और कबूल कर कहो प्रभु एश्यू अबरहम की सारी आशिशों को और एश्यू मस्य में सुवर्गी अस्थानों में मिली हुई सारी आशिशों को मैं मेरे जीवन में सुईकार करता हूं ग्रहन करता हूँ, यह सारी आशिश हैं, मुझे लग जाएं, मुझे लग जाएं, ये श्रीव मसी के नाप, आमें, और आपको सारी आशिश लग गई हैं, हालेलुया, हालेलुया